नमस्कार मित्रों, Desire point channel के इस नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और हम present continuous tense का अध्ययन कर रहे हैं। पिछले दो वीडियो लेक्चर में हमने present continuous tense को पूरी तरह से कंप्लीट किया। आज का जो यह वीडियो लेक्चर है इसमें हम कुछ स्पेशल और लॉजिकल बातें सीखेंगे जो हमने अब तक पढ़ा है उससे कुछ अलग। लेकिन इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने पिछले दो वीडियो लेक्चर नहीं देखे हैं, क्योंकि उन्हें देखना ज़रूरी है, तब ये टॉपिक आपको समझ में आएगा। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको टेंस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। वहाँ पे आप पहले दोनों लेक्चर कंप्लीट कीजिए और फिर इस वीडियो पर आइए। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के इस वीडियो में हमें क्या सीखना है। देखिए, बहुत गजब के फैक्ट्स लेकर मैं आपके लिए आया हूँ, ध्यान से समझिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज़ present continuous tense की पहचान से शुरू करते हैं। पहचान के बारे में सबसे सीधी और सरल बात आप याद कर लीजिए कि जो कार्य अभी हो रहा है और कुछ समय बाद समाप्त हो जाएगा वो हमेशा कंटिन्यूअस के अंतर्गत आता है। जैसे मैं अभी पढ़ा रहा हूँ, कुछ समय बाद ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा और मेरा पढ़ाना समाप्त हो जाएगा। जैसे मैं अभी एक बुक लिख रहा हूँ, कुछ समय बाद मेरी बुक कंप्लीट हो जाएगी और मेरा लिखना समाप्त हो जाएगा। जैसे अभी आप पढ़ रहे हैं, कुछ समय बाद पढ़ना समाप्त हो जाएगा और अपनी पुस्तक या फिर इस वीडियो को आप बंद कर देंगे। तो सीधी सी बात, जो काम अभी हो रहा है और कुछ समय बाद समाप्त हो जाएगा उसे आप हमेशा present continuous tense में रखेंगे। ये बात डिपेंड करती है कि इस सेंटेंस के अंत में था है, गा है या फिर है है, तो उस पर डिपेंड करती है। तो उसे अभी परेशान नहीं होना, हम आगे बढ़ते जाएंगे और सीखते जाएंगे। तो अभी के लिए सिंपल सा एक मोटी मोटी बात आपको याद रखनी है, क्या कि जो वह काम अभी हो रहा है और कुछ समय बाद समाप्त हो जाएगा उसे हम present continuous tense में रखेंगे। ठीक है, क्योंकि अभी तक हमने सिर्फ present continuous tense का ही अध्ययन किया है, आगे अध्ययन करेंगे तो और बातें सीखेंगे। अब देखिए, पहचान में मैंने थोड़ा सा बढ़ाया है। पहली बात तो हम इतना जानते हैं कि इन वाक्यों की मुख्य क्रिया के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं आदि शब्द आते हैं। अब इसमें और कुछ जोड़ा मैंने कि बैठा है, बैठी है। जैसे कोई नदी किनारे बैठा है तो भाई अपने पूरे जीवन काल में वह नदी किनारे बैठा तो नहीं रहेगा ना भाई, एक घंटे बैठेगा, दो घंटे बैठेगा, फिर उठ के चला जाएगा। तो यानी वो काम हो रहा था और फिर समाप्त हो गया।
जैसे विद्यालय आप जाते हैं तो आप कुछ समय तक विद्यालय की डेस्क बेंच पर बैठे रहते हैं, लेकिन जब क्लास समाप्त हो जाती है तो आप घर आ जाते हैं कि हमेशा वहीं पे बैठे रहते हैं? नहीं भाई, आप घर आ जाते हैं, यानी कोई कार्य था वो अभी हो रहा था और कुछ समय बाद समाप्त हो गया। जैसे खड़ा है, खड़े हैं, जैसे कुछ लोग सड़क के किनारे खड़े हैं, तो ऐसे सेंटेंस को आप किस में करेंगे भाई? Present continuous tense में, क्योंकि अभी खड़े हैं, अब पूरा जीवन काल तो खड़े नहीं रहेंगे ना, एक घंटे, दो घंटे, एक दिन, दो दिन बाद वो अपने घर जाएंगे, इसका मतलब ये कार्य समाप्त हो गया, तो इसका मतलब ये present continuous tense है। अच्छा, पहला फैक्ट हमने जाना। दूसरा फैक्ट देखिए, ऐसे कार्य जिसके निकट भविष्य में किए जाने की योजना हो। ये गजब का फैक्ट है। देखिए कहीं पर भी रहा है, रही है, रहे हैं नहीं आएगा, लेकिन हमें इसे करना present continuous tense में है। जैसे कि वह कल एक कंप्यूटर खरीदेगा। ध्यान से समझिए, ये कार्य निश्चित है कि कल वो एक कंप्यूटर खरीदेगा, तो ऐसे सेंटेंस को आपको किस में करना है? Present continuous tense में, यानी ऐसे कार्य जिसके निकट भविष्य में किए जाने की योजना हो, योजना बनाई जा चुकी हो। जैसे वह कल एक कंप्यूटर खरीदेगा, देखने से तो फ्यूचर है, लेकिन होगा किस में? कंटिन्यूअस टेंस में। किसके? प्रेजेंट के। तो he is buying a computer tomorrow, T O M O double R O W. मैं अगले सप्ताह अपनी गाड़ी बेच दूंगा। तो मैंने ये योजना बना ली है कि अगले सप्ताह मैं अपनी गाड़ी बेच दूंगा, तो इसके लिए कि भाई I am selling my car next week. तो मैंने पहले ही कहा था कि आपको पिछले दो वीडियो लेक्चर देख कर आना है, क्योंकि यहाँ पर कोई रूल डिस्कस नहीं करेंगे, बस ऐसे ऐसे फैक्ट देखेंगे जो कि दिखने में तो कुछ और हैं लेकिन निकल कुछ और जाते हैं। तो सिंपल सी बात समझ में आई, क्या बात है कि ऐसे कार्य जिसके निकट भविष्य में किए जाने की योजना हो, उन्हें भी हम present continuous tense में करते हैं। फाइनली सेकेंड टॉपिक कि ऐसी क्रियाएं जो ज्ञानेंद्रियों के अनुभव या भावनाओं को व्यक्त करती हैं। भाई ये ज्ञानेंद्रियां क्या चीज़ होती हैं? जैसे आँख, कान, नाक, जीभा, त्वचा, ये सारी चीज़ें हमारी ज्ञानेंद्रियां होती हैं और इनके कहते हैं ना ज्ञानेंद्रियों के अनुभव या भावनाओं को व्यक्त करती हैं। उनके बारे में देखिए, जैसे सेंटेंसेस है कुछ कि मैं तुम्हें जान रहा हूँ। भाई मैं तुम्हें जान रहा हूँ तो इसको हम ऐसे नहीं करते कि I am knowing him, तुम्हें है तो यू हो जाएगा, ठीक है, तो मैं तुम्हें जान रहा हूँ, I am knowing you. नहीं, ऐसे नहीं, ये गलत हो जाएगा। इसे हम करते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में कि I know, यहाँ पे भी यू, मैं तुम्हें जान रहा हूँ, I know you. दूसरा सेंटेंस कि मैं तुम्हारा नाम याद कर रहा हूँ। भाई मेरा मस्तिष्क है और मैं अपने मस्तिष्क में तुम्हारा नाम याद कर रहा हूँ, तो ये भी गलत बात है कि अगर हम इसको ऐसे करें कि I am remembering your name, तो ये गलत हो जाएगा। सही ये होगा कि ऐसे सेंटेंसेस को हमको रखना है प्रेजेंट इंडेफिनिट में, जो हमारे ज्ञानेंद्रियों के द्वारा काम हो, अनुभव हो, उन सब चीज़ों को हमें प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में रखना है कि I remember. Present indefinite tense में क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यस या ई एस, तो भाई आई है तो इसके साथ यस या ई एस नहीं लगेगा, तो I remember your name. मैं इसे महसूस कर रहा हूँ, महसूस अपनी त्वचा से करेंगे ना, अपनी त्वचा से ही तो महसूस करते हैं। तो भाई I I am feeling it, ये गलत होगा, इसको सही से करना होगा कि I feel it, इसका मतलब मैं इसे महसूस करता हूँ। मैं तुम्हारा नाम याद कर रहा हूँ यानी मैं तुम्हारा नाम याद करता हूँ। मैं तुम्हें जान रहा हूँ, इसका मतलब मैं तुम्हें जानता हूँ। सेंटेंसेस को ध्यान से समझिएगा। इसी तरह के और वाक्य अगर देखना चाहें तो भाई मुझे मैदान में एक गाय दिखाई पड़ रही है, तो दिखाई यानी ज्ञानेंद्रियों में हमारी आंख भी आती है जिससे हम देखते हैं, तो ज्ञानेंद्रियों के द्वारा जो काम हो उसे हम प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में रखेंगे। सिंपल से वर्ड में याद रखना है आपको कि I am seeing नहीं होगा, I see a cow in the field. ठीक है, गुलाब की गंध मीठी लग रही है, तो नाक हमारी ज्ञानेंद्रियों में आती है जो हमें सुगंध बताती है। तो भाई the rose smell, S M E double L S, यहाँ पे रोज़ एक है इसलिए उसमें क्रिया की फर्स्ट फॉर्म में यस या ई एस लग गया, तो the rose smells sweet. वह दुखी दिखाई दे रहा है यानी वो दुखी है, तो इसका मतलब सी लुक्स सैड। यहाँ पे आप रही कर दीजिए, अगर रहा है तो यहाँ पे ही कर दीजिए, सिंपल हो जाएगा सब्जेक्ट। तो अच्छी मेरे मेरे ख्याल से इतनी बातें बहुत सिंपल थी। अब हम होमवर्क की बात कर लेते हैं। तो अब ये होमवर्क है, स्वयं को जांचिए, उसके बाद हमें बताइए कि आपको इस टॉपिक में और कितने डाउट्स रह गए। पहला सेंटेंस कि तुम हिंदी पढ़ रहे हो, सबको सब आपको स्वयं से करना है। हम बस से विद्यालय जा रहे हैं, मैं कल एक किताब खरीदूंगा, बच्चे मैदान में फुटबॉल खेल रहे हैं, हम गणित नहीं पढ़ रहे हैं, राधा और सीता गीत नहीं गा रही हैं, मधु माता जी के साथ भोजन नहीं बना रही है, क्या तुम एक अखबार खरीद रहे हो, क्या मैं खाना नहीं खा रहा हूँ, तुम गणित क्यों पढ़ रहे हो, हम राधा और श्याम के साथ कहाँ जा रहे हैं, राधा सीता को क्यों नहीं पीट रही है, अध्यापक आज क्या पढ़ा रहे हैं, मैं सुमित के साथ जंगल कब जा रहा हूँ, हम आज गणित पढ़ रहे हैं। तो यहाँ तक इतने सेंटेंसेस आपको स्वयं से करने हैं, खुद को जांचना है। अगर कोई डाउट है इसे सॉल्व करके मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर दीजिए। व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, सेंड कर दीजिएगा, मैं चेक कर लूँगा। ठीक है, अगर और भी कोई डाउट हो तो बताइएगा, उस पर भी डिस्कस करेंगे। अगले वीडियो में हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का अध्ययन करेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।